हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग unit third of labour welfare पढ़ने वाले हैं फिर से, जिसमें employee provident fund and miscellaneous provision act 1952 के बारे में हम पढ़ रहे थे। तो आज हम फिर से दो टॉपिक कवर करेंगे, जो कि है provident fund and its types, और दूसरा हमारा टॉपिक है Scheme and authorities. ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग अपने टॉपिक्स की ओर मूव ऑन करते हैं। हमारा पहला टॉपिक है Provident Fund क्या होता है। ठीक है, तो provident fund it is a welfare scheme for the benefit of the employee. मतलब ये एक वेलफेयर Scheme है, एक Scheme है, एक, एक जरिया बनाया गया है जो कि बेनिफिट प्रोवाइड करे एम्प्लॉयज को जो कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं। ठीक है, डेफिनेशन की बात करें तो अब provident fund is an investment fund that is voluntary stabilised by employer and employees. मतलब कि एक वॉलेंट्री फंड होता है, इन्वेस्टमेंट होता है जो कि एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के द्वारा बनाया जाता है to serve as long term savings to support an employee retirement. मतलब कि एम्प्लॉय के पैसा कुछ काटा जाता है, कुछ एम्प्लॉयर देता है, उसको इकट्ठा करके जो पैसा लॉन्ग टर्म में सेव होता है उसको जो एम्प्लॉय का रिटायरमेंट होता है उस टाइम पे दिया जाता है। यही है Provident Fund जो कि हेल्प करता है किसी भी एम्प्लॉय को उसके रिटायरमेंट के टाइम पे। ठीक है, अब हम बात नेक्स्ट टॉपिक की ओर मूव ऑन करते हैं, तो वो है टाइप्स ऑफ Provident Fund. किस तरीके कौन कौन से Provident Fund हमारे हैं। पहला है स्टेटरी Provident Fund SPF। ठीक है, it is the provident fund registered under provident fund act 1925। मतलब कि एक Provident Fund है जो कि रजिस्टर्ड है 1925 Provident, Provident Fund Act के अंतर्गत। ठीक है, they are also known as government provident fund. Statutory provident fund को हम लोग एसपीएफ Provident Fund को हम लोग गवर्नमेंट फंड के नाम से भी जानते हैं। तो the employees who are meant of government, semi government employees, university और educational institution affiliated to university established under the statute of other specified institution would be qualified to give to them. मतलब कि एसपीएफ जो है, जो भी गवर्नमेंट सर्विस में होता है, चाहे वो सेमी गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो या फिर यूनिवर्सिटी में हो, एजुकेशनल में हो, उसको मिलता है। ठीक है, दूसरा हमारा आता है public provident fund PPF। Public provident fund is covered under public provident fund act 1968। मतलब कि 1968 पब्लिक Provident Fund के अंतर्गत पीपीएफ आता है। ठीक है, इन दिस इसमें any member of the public whether employee और not can invest in public provident fund. मतलब इसके अंतर्गत कोई भी पर्सन हो, चाहे वो पब्लिक, पब्लिक का हो या पब्लिक Provident Fund का हो या ना हो, कोई भी इसमें इन्वेस्ट कर सकता है, इसमें कोई रोक टोक नहीं है। Minimum contribution in this fund is R S five hundred. तो सबसे कम कंट्रीब्यूशन, सबसे कम इन्वेस्टमेंट पाँच सौ रुपये है और ज़्यादा से ज़्यादा आप एक साल में एक लाख पचास हज़ार तक की इन्वेस्टमेंट इसमें कर सकते हैं। हमारा चौथा टाइप आता है recognised provident fund RPF, not railway police force, it's recognised provident fund. ठीक है, this scheme is registered under employee provident fund miscellaneous provision act 1952।
ठीक है, ये तो आप समझ ही गए होंगे, इसको बताने की जरूरत नहीं। According to the act, any person who employ 20 or more employees is under an obligation to register himself under the this amount. मतलब कि कोई भी पर्सन हो, कोई भी पर्सन से मतलब यहाँ एम्प्लॉयर हो जिसके एम्प्लॉय 20 और उससे ज़्यादा employ under the obligation to register himself हैं, तो इस, इस अमाउंट को उनको पे करना पड़ता है। ठीक है, any person can register himself by their choice whether they had less than 20 employees. मतलब कोई भी पर्सन क्या है, मतलब एम्प्लॉयर से है, ठीक है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। कोई भी एम्प्लॉयर कैन रजिस्टर हिमसेल्फ, अपने आप को रजिस्टर कर सकता है बाय द चॉइस, अपने चॉइस से, whether they had less than 20 employees, मतलब उससे कम भी एम्प्लॉय रहे, 20 एम्प्लॉय से भी कम रहे तो भी वो अपने आप को रजिस्टर कर सकता है। ठीक है, हमारा चौथा, अ, टाइप आता है Provident Fund का, अनरिकॉग्नाइज्ड Provident Fund, URPF। इसको कहते हैं a scheme started by employer and the employees in an establishment whether approved by, by the commissions of income tax is called an unrecognized provident fund. मतलब कि एक ये Scheme है started by the employer and the employee, employee और एम्प्लॉयर के द्वारा स्टार्ट किया है किसी भी एस्टेब्लिशमेंट में, जहाँ पे अप्रूवल जो है वो, अ, कमीशंस ऑफ इनकम टैक्स से लिया जाता है, तब उसको कहते हैं अनरिकॉग्नाइज्ड Provident Fund. ठीक है, होप आपको ये सब चीज़ें समझ में आ गई हों। अब हमने नेक्स्ट टॉपिक की ओर मूव ऑन करते हैं जो कि है Scheme and authorities. तो पहला इसमें आता है type of schemes under this act. ठीक है, पहला हमारा जो Scheme है वो है एम्प्लॉइज Provident Fund Scheme 1952। ठीक है, तो ये एक्ट कहता है employees Provident Fund Scheme was stabilised under the act for the purpose of providing post retirement benefit for, for the employees. ठीक है, मतलब कि जब एम्प्लॉय का रिटायरमेंट होता है उस समय उसको कैसे बेनिफिट, कौन कौन से बेनिफिट देने हैं, इसलिए इस एक्ट को लाया गया था। ठीक है, और क्लास ऑफ एम्प्लॉयज और their legal heirs in case of death, मतलब कि एम्प्लॉयज को, क्लास ऑफ एम्प्लॉयज को जब उनकी डेथ हो जाती है उस समय इनको कौन कौन से इनके फैमिली को बेनिफिट मिलने चाहिए उसके बारे में एम्प्लॉय Provident Fund Scheme 1952 बताता है। Employ under the establishment which act this applies. ठीक है, मतलब इसके अंडर जो आते हैं उनके ऊपर ही एप्लीकेबल होता है। दूसरा हमारा टाइप आता है Scheme का एम्प्लॉयज पेंशन Scheme 1995। ठीक है, तो एम्प्लॉयज पेंशन Scheme 1995 कहता है कि employees pension Scheme was framed under the act for the purpose of providing the superannuation pension, pension, ठीक है, रिटायरिंग पेंशन और permanent total disablement pension to the employees of any establishment. मतलब कि जो एम्प्लॉय पेंशन Scheme 1995 है इसको लाने के पर्पज यही था कि जो पेंशन है सुपरएनुएशन पेंशन, रिटायरिंग पेंशन और परमानेंट टोटल डिसेबलमेंट पेंशन वो उस एम्प्लॉय को दिया जाए जो किसी एस्टेब्लिशमेंट में काम कर रहे हैं। और class of employees to whom this act applies, मतलब कि जिसको ये एक्ट अप्लाई होता है उनको इस पेंशन दी जाए। एंड विडो और widower pension payable to the beneficiary of such employees, मतलब कि अगर कोई किसी की डेथ हो गई है तो विधवा का जो पेंशन होता है, विधवा या विधुत का जो पेंशन होता है वो भी उनको मिले। इसको, अ, लाने के लिए ही एम्प्लॉयज पेंशन Scheme 1995 लाया गया था।
होप आपको सब कुछ धीरे धीरे समझ आ रहा हो, आपके नोट्स बन भी रहे हो। और एक बात कहना है कि अगर आप लोग हमको अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हो या फिर हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हो तो आप प्लीज़ हमको फॉलो कर लें, इससे आपका फ़ायदा होगा, आपको डेली अपडेट्स मिलती रहेंगी, ठीक है, और आपको नोट्स बनाने में मदद हो, हो रहा होगा। तो अगर आपको डेली अपडेट्स चाहिए तो यूट्यूब पे आप हमको सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, ठीक है। अब हम आप अपने तीसरे Scheme की ओर मूव ऑन करते हैं। तीसरा Scheme हमारा है employees deposit linked insurance scheme 1976, ठीक है। तो हमारा ये जो Scheme है ये कहता है कि कहता है कि Employees Deposited Linked Insurance Scheme EDLS was framed under the Act for the purpose of providing insurance benefit। मतलब कि अगर किसी पर्सन की डेथ हो जाती है तो उसको जो लास्ट में इंश्योरेंस बेनिफिट मिलता है उसके लिए इसको लाया गया था। To the employees of an establishment और a class of establishment to whom that act applies in case of death while in service। मतलब कि किसी भी सर्विस, अगर कोई पर्सन सर्विस कर रहा है, मतलब कि जॉब कंटिन्यू में है, उसकी फिर डेथ हो जाती है, उस समय employees deposit linked insurance scheme जो है वो काम आता है उसकी फैमिली के लिए और, और ये कंपनी के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। होप आपको समझ में आ गया हो टाइप ऑफ स्कीम्स। अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर मूव ऑन करते हैं जो कि है अथॉरिटी अंडर दिस एक्ट, ठीक है। तो अथॉरिटी की बात करें तो admission of the scheme given under this act is done by central government, state government, regional government. तीन गवर्नमेंट जो है ये अथॉरिटी चलाती हैं इस एक्ट का, ठीक है। सबसे पहले हम सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें, it is constituted by official gazette notification given by the central government. मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो अपना ऑफिशियल चलाता है इसमें, इसको अथॉरिटी के तौर पर चलाता है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही एक ऑफिशियल पेपर पर लिख के आया हुआ होता है। अब हम अगर फंक्शन ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें तो पहला फंक्शन आता है duty of central government board is to send an annual report to the central government of its work and activities. मतलब इनका काम ये होता है कि ये लोग जो काम चल रहा है, वर्क हो रहा है, एक्टिविटी हो रहा है, उसकी report time to time central government को देते रहें। Based on above, central government will submit a report to the controller and auditor general of India. मतलब कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, सीजी है, ये रिपोर्ट जो बनाएगी वो कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया को सबमिट करेगी, ठीक है। ये कंपलसरी है। Comments of central board are laid down by central government. मतलब जो सेंट्रल बोर्ड है उसका जो कमेंट्स है, मतलब जो जो विचार है उनका, वो वो सुना जाता है किसके द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। फिर आता है मेंबर्स ऑफ सेंट्रल बोर्ड, कौन कौन मेंबर हो सकता है सेंट्रल बोर्ड का, ठीक है। तो पहले आते हैं chairman and vice chairman appointed by central government. Hope इसकी हिंदी आपको बताने की जरूरत ना पड़े, आप लोग सब लोग ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो इतना समझ ही रहे होंगे। मतलब कि पहला आता है, उसका दूसरा है central provident fund commissioner, fund इसमें छूट गया, माफ़ी चाहेंगे, ठीक है। तीसरा आता है central government officials not more than five percent, पाँच परसेंट ज़्यादा नहीं हो सकते सेंट्रल गवर्नमेंट जो इनको अप्लाई करेगी, जिनको भेजेगी, जिन पर्सन को, उनको ऑफिशियल्स कहते हैं, तो वो पाँच से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं, ये वो मेंबर हो सकते हैं सेंट्रल बोर्ड के, ठीक है। फिर आता है रिप्रेजेंटेटिव ऑफ स्टेट, किसी स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव हो पचास से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं।
ठीक है। रिप्रेजेंटेटिव ऑफ एम्प्लॉयर, किसी एम्प्लॉयर के रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव हो not more than 10 people, ठीक है। Representative of employ not more than 10 people, ठीक है। फिर आता है हमारा नेक्स्ट पॉइंट कि थिंग्स टू रिमेम्बर, वो क्या क्या याद रखने की जरूरत है इस, इस, अ, टॉपिक में। ये चीज़ें याद रखने की जरूरत है इसमें कि central government shall appoint central provident fund commissioner, मतलब central government central provident fund commissioner को अपॉइंट कर सकती है, deputed, deputy, अ, provident fund commissioner को अपॉइंट कर सकती है, रीजनल provident fund commissioner को अपॉइंट कर सकती है, और डेप्यूटी और रीजनल जो हैं ये दोनों मिलकर सेंट्रल provident fund कमिश्नर को असिस्ट कर सकते हैं, ठीक है। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ जिसे कहते हैं is appointed by central provident fund commissioner, ठीक है। सेंट्रल, uh, बोर्ड में appoint other officials and employees if needed for efficient functioning of the central board. मतलब सीईओ जो है वो सेंट्रल provident fund के द्वारा, कमिश्नर के द्वारा अपॉइंट किया जा सकता है, और सेंट्रल बोर्ड चाहे तो अदर ऑफिशियल को और एम्प्लॉयज़ को, अ, अपने में अपॉइंट कर सकती है अगर उनको ज़रूरत महसूस होती है तो, ठीक है। हमारा नेक्स्ट की ओर मूव ऑन करें तो हमारा नेक्स्ट आता है स्टेट बोर्ड, ठीक है। जैसे हमारी जो अथॉरिटीज़ थी उसमें पहला था सेंट्रल बोर्ड, उसके बाद आता है स्टेट बोर्ड, फिर आता है रीजनल बोर्ड, ठीक है। तो हमारा दूसरा पॉइंट है स्टेट बोर्ड। तो the central government with consultation of states constitute the state board in the concern state. मतलब कि स्टेट्स के मशवरे, मस, क्या बोलते हैं उसको, म, जो बातचीत करके आपस में, अ, जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है वो बातचीत करके, अ, मस-, मशवरे करके कुछ होता है उसको बातचीत करके, मशवरा, मशवरा, मशवरा लेकर के बातचीत करके और, अ, जो सेंट्रल बोर्ड है उसको स्टेबलाइज कर सकते, स्टेट बोर्ड को स्टेबलाइज कर सकती है किसी भी स्टेट में जहाँ पे ज़रूरत महसूस होती है उनको। Constitution of the board is done by notification in official gazette. मतलब कि स्टेट बोर्ड का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो बनावट है, बनना है, वो एक नोटिफिकेशन द्वारा ऑफिशियल गैजेट में लिखा जाएगा, फिर स्टार्ट होता है, ठीक है। Central government from time to time prescribe the duties to be performed by state board in concerned state. मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो टाइम टू टाइम इनकी ड्यूटीज इनको बताती रहती है कि आपको क्या क्या काम करना है कौन कौन से स्टेट में, ठीक है। फिर आता है हमारा चौथा point, the EPF Employee Provident Fund and MP Miscellaneous Provident Fund Act will provide the terms and conditions subject to which a member of state is appointed, time, place, procedure of conducting meeting. मतलब कि ईपीएफ एमपी जो है ये प्रोवाइड करेंगे टर्म्स एंड कंडीशंस, ठीक है, और मेंबर प्रोवाइड करेंगे स्टेट बोर्ड में जो कि appoint time to time place procedure conducting the meeting, मतलब मीटिंग कंडक्ट करने का काम करेगा वो, ठीक है। फिर आता है हमारा लास्ट टॉपिक रीजनल कमेटी, ठीक है। If state board is not constituted regional committee the central government may set up regional committee. मतलब अगर स्टेट बोर्ड रीजनल कमेटी नहीं बनाती है तो सेंट्रल जो बोर्ड है वो रीजनल कमेटी बनाएगी, which will be under the central government, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर होगी, which work under the advice of central board, central board के एडवाइस के अंतर्गत काम करेगी, ठीक है। तो हमारा टॉपिक यहीं ख़त्म होता है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो, ठीक है, पहले तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें, हमारा नया नया अपडेट जो आता है वो आपको मिलता रहेगा। और दूसरी चीज़, हमको आप, अ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा। इसको शेयर करने से उनको भी फायदा होगा अगर पेपर आपके आ रहे हो तो, ठीक है। और होप आप सबका पेपर अच्छा जाए और thanks for watching the video.